हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु राव और आप सभी का स्वागत है हमारे रेसिपीज़ की किचन में। आज हम बना रहे हैं बहुत ही टेस्टी नाश्ता जो बिल्कुल फटाफट बन जाता है और इसे बनने में मात्र पाँच मिनट का समय लगता है। तो अगर आपको ये मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें। तो चलिए इसे बनाने के लिए शुरुआत करते हैं। यहाँ लिए हैं मैंने चार कटोरी और उसे कर लेना है ग्रीस। तो यहाँ मैंने तेल का यूज़ किया है, तो तेल से हमने चारों कटोरियों को अच्छे से ग्रीस कर लेना है। तो यहाँ हमारी चारों कटोरियाँ अच्छे से ग्रीस कर ली हैं और अब हम इसमें डालेंगे अंडा। तो अंडा डालते वक्त में एक चीज़ का ध्यान रखना है, जब आप अंडा तोड़ते हैं तो जो योक होता है, येलो कलर का जो है वो योक होता है, वो बिल्कुल ही ख़राब नहीं होना चाहिए। अच्छे से उसे तोड़ते वक्त में ध्यान रखना है कि वो फैले नहीं, बिल्कुल उसका शेप बिल्कुल वैसे ही रहना चाहिए, तभी जो हम जो रेसिपी बना रहे हैं वो दिखने में भी अच्छी दिखेगी। तो यहाँ हमने चारों कटोरियों में अंडा तोड़ के डाल दिया है और अभी इसके ऊपर हम डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा ही लाल मिर्च पाउडर यूज़ कर रहे हैं हम। अगर आप लाल मिर्च पाउडर यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो इसमें आप जो काली मिर्च पाउडर होती हैं उसे भी आप इसे इसमें डाल सकते हैं। और अब डालेंगे इसमें नमक। तो नमक भी हम बिल्कुल थोड़ा ही थोड़ा डाल देना है। और अब डाल देंगे इसमें कटी हुई हरी धनिया। अगर आप इसमें प्याज को भी अगर डालना चाहते हैं तो स्लाइस की बिल्कुल पतली पतली सी स्लाइस की हुई प्याज भी आप डाल सकते हैं। और यहाँ हमने दूसरी साइड में स्टीमर को भी रेडी करके रखा है। स्टीमर अच्छे से हाई फ्लेम पे हमने पानी को अच्छे से बॉईल होने दिया है और स्टीमर को ढक दिया था। और अब इसमें हमने इन कटोरियों को रख देना है। और अब हम वापस से फ्लेम को हाई कर देंगे और हाई फ्लेम पे ही इसे पाँच मिनट के लिए हमें अच्छे से स्टीम कर लेना है। इसे बनने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, बिल्कुल पाँच मिनट में ये बन के रेडी हो जाता है। तो आपका समय भी काफ़ी सारा बच जाता है। तो यहाँ देखिए ये बिल्कुल बन के रेडी है। तो इसे हमने स्टीमर को नीचे उतार के रख दिया और जब ठंडा सा हो जाता है तो एक जो टूथपिक होती है उससे हम चेक कर लेंगे इसे। तो जो योक होता है, योक अगर क्लीनली आपकी टूथपिक निकल जाए कि आप समझ लीजिए कि आपकी बिल्कुल ये रेसिपी बन के रेडी है। तो इसे हम बाहर निकाल लेते हैं और थोड़ा सा ठंडा होने देते हैं। और तो ये अच्छे से ठंडी हो चुकी हैं अभी। तो इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो प्लेट में निकालने के पहले इसे बिल्कुल चाकू से जो इसके किनारे होते हैं उसे हम थोड़ा सा लूज़ कर लेंगे और चम्मच की मदद से फिर इसे निकाल लेंगे। बिल्कुल आसानी से और बहुत ही अच्छे से निकल आती हैं। तो हमने इसी तरीके से सभी निकाल लिया है। तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और अगर रेसिपी पसंद आती है तो नीचे का लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें और साथ में और भी नई रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.